Hello friends, welcome to my channel Rishu Ke tips. तो ये देखिए, आज मैंने बहुत ही टेम्पटिंग एंड बहुत ही डिलीशियस ये रेसिपी लेके आई है। आलू की बहुत ही झटपट से बनने वाली ये रेसिपी। एक एक आलू का लुक देखिए, आप देख रहे हैं कितना बढ़िया ये मसाले में कोट हुए हैं। बहुत ही कम ऑयल में बहुत ही बढ़िया, बहुत ही रिफ्रेशिंग मसालों के साथ बहुत ही healthy सब्ज़ी है ये। कभी भी आप बाहर जा रहे हैं इसको लेके जाइए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। पूड़ी, पराठा, दाल चावल सबके साथ ये सुपर टेस्टी लगेगी और साथ में ये टिफ़िन की तो बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इसकी रेसिपी। देखिए, पहले यहाँ पे कुछ मसाले ले रही हूँ जिसका मैं पूरा क्वान्टिटी आपको पहले बताना चाहती हूँ। यहाँ पे भी सारे मसाले पहले साबुत लिए हैं, जिसमें मैंने एक चम्मच लिया है Jeera, दो चम्मच मैंने लिया है खड़ी धनिया, दो चम्मच मैंने लिया है Sauf जो कि ये मोटी वाली है, मसाले वाली है, आधा चम्मच मैंने लिया है मेथी दाना और बिल्कुल वन फोर्थ स्पून से भी बिल्कुल थोड़ा, मतलब चुटकी के बराबर मैंने यहाँ पे लिया है मंगरेल, जिसे kalaunji भी कहते हैं। इन सारे मसाले का जो मेजरमेंट है वो एक नॉर्मल स्पून से हुआ है। हमारे घर में जो टी स्पून होते हैं उनसे मैंने मेजर किया है। हमने एक पैन गर्म कर लिया है और ये सारे मसाले हमने इसी में डाल दिए हैं। बिल्कुल हल्का सा हमें इसको भूनना है। रोस्ट करने का यहाँ पे ये मकसद होता है कि इनकी जो खुशबू है उनके फ्लेवर्स बिल्कुल एनहांस हो जाएं फिर से, और दूसरा ये हल्का सा रोस्ट हो जाए, जिससे इनको अभी हमको पीसना है तो आसानी हो जाए। मसाले अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। एक मिनट बस मैंने किया है इनको रोस्ट और हल्का सा दरदरा पीसना है, इसका फाइन पाउडर नहीं बनाना। तो मैं आपको पीस के दिखाती हूँ। फिर मैंने बहुत ही कोर्सली इसको क्रश कर लिया है, बहुत ज़्यादा इसको फाइन पाउडर नहीं बनाया है। इसे अब हम प्लेट में मिलाएंगे और इसके साथ ही हम बाकी सारे मसाले भी इसमें ऐड करते हैं। देखिए, मैंने एक प्लेट में इन मसालों को डाल लिया है। इसमें Jeera है, धनिया है, Sauf है। इनकी खुशबू इतनी अच्छी आ रही है कि मैं आपको क्या बताऊँ। इससे आसान है। अभी जो मैं मसाले आपको बता रही हूँ, आप इसको बना करके एक शीशी में रख सकते हैं और जब आपको इस आलू का बनाने का मन हो, आप ये रेसिपी बिल्कुल फटाफट तैयार कर सकते हैं। बहुत ही टेम्पटिंग एंड बहुत ही टेस्टी है ये रेसिपी। बिल्कुल वन फोर्थ चम्मच इसमें Haldi मिलाऊंगी थोड़ा सा कलर के लिए। आधा चम्मच इसमें मैं मिलाऊंगी Garam Masala, क्योंकि ऑलरेडी मैंने धनिया लिया है तो गरम मसाले की क्वांटिटी हमें बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। मिर्च बहुत ही तेज़ है, इसीलिए मैं इसमें आधा चम्मच ले रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। हमें आधा चम्मच हम इसमें यूज़ करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आधा चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे काला नमक। को हम मिक्स कर लेंगे। अभी इसमें मैं दो चीज़ ऐड नहीं कर रही हूँ, एक है नमक और एक है अमचूर। अमचूर की जगह मैं इसमें फ्रेश लेमन का यूज़ करूँगी जूस। अगर आप अमचूर पाउडर मिलाते हैं तो करीब इसमें एक से डेढ़ चम्मच इसमें अमचूर पाउडर जाएगा। मैं इसलिए नहीं मिला रही हूँ क्योंकि नमक मैं अंदाज से बाद में मिलाऊंगी, हो सकता है वो कम ज़्यादा हो जाए, इसलिए मैंने इसमें नमक छोड़ के बाकी सारे मसाले ऐड कर दिए हैं। दूसरी चीज़ जो हमें ध्यान रखनी है, हमने यहाँ पे करीब आठ से दस आलू को अच्छे से बॉयल कर लिया है। बॉयल करने के साथ ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि सारे आलू की लगभग जो साइज़ एंड शेप है वो एक तरह होना चाहिए। अगर आप बड़े आलू ले रहे हैं तो बड़े लीजिए, छोटे ले रहे हैं तो छोटे लीजिए, मीडियम ले रहे हैं तो सारे एक साइज़ के होना चाहिए। जैसे ये देखिए, मैंने ये लिए हैं तो लगभग इनका लुक एंड शेप ये देखिए सब एक तरीके का है। देखिए, अब हम इनको पहले छील के तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, मैंने सारे आलू को अच्छे से छील लिया है और यहाँ पे हमें करना क्या है, छीलने के बाद इन आलू को हमें सिर्फ बीच से दो करना है।
हमें ध्यान रखना है कि हमें इन्हें बहुत बड़ा साइज़ का नहीं लेना, बहुत छोटे साइज़ का नहीं लेना, मीडियम साइज़ के एक साइज़ के आप आलू लीजिए, बॉईल कीजिए और इसे बस हमने ये बीच से दो कर लिया है। हमने एक पैन चढ़ा दिया है गैस पे और इसमें मैं सरसों का तेल बिल्कुल हल्का सा डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना, मुश्किल से चम्मच डेढ़ चम्मच मैंने डाला है। और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे कि ये गर्म हो जाए। आप सरसों के ही तेल में बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। ये एक एक आलू को इस तरह से हम रखते जाएंगे इसके ऊपर। सारे आलू मैंने इसमें डाल दिए हैं इस तरह। जो हमने मसाला लिया है ये मसाला हम इनके ऊपर अच्छे से डाल देंगे। अच्छे से डालना है, मीन्स आलू नहीं दिखना चाहिए, इतना मसाला होना है। ये देखिए, इसमें नमक और अमचूर डालना बाकी है और हल्की सी हींग इसके ऊपर से हम डाल देंगे। हींग की खुशबू इसमें बहुत अच्छी आती है। हम थोड़ी सी हींग लेंगे और इसके ऊपर डाल देंगे। आप चाहें तो हींग को उसमें भी मिला सकते हैं मसाले में। बिल्कुल स्लो फ्लेम होके हमें इसी तरह पकाना है। जब एक बार ये हो जाएगा तो दूसरे साइड को हम इसको नीचे कर देंगे, नीचे वाला साइड ऊपर करके उस पर भी हम मसाला डाल देंगे। इनके ऊपर भी हम इस तरह मसाला डाल देंगे। पलट रही हूँ धीरे धीरे, आप इसका कलर देखिएगा, कितने वाह कितने बढ़िया लग रहा है, देख रहे हैं। ये होता है डिफरेंस कि हमने क्यों नहीं इसको छोटा करके और उस तरह से नॉर्मल सब्ज़ी की तरह बनाया। दोनों तरफ से ये सिक चुके हैं और अब हम इनके ऊपर अच्छे से नमक मिलाएंगे। इन सब पे हम डालेंगे नींबू। ये देखिए, देख रहे हैं ना कितना बढ़िया टेम्पटिंग लग रहा है। वाह कितना बढ़िया लग रहा है ना ये इसका लुक। और इसको मैं सर्व मैंने किया है इस तरह अनियन रिंग्स के साथ। इनका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। साथ में नींबू, हल्का सा हम इनके ऊपर हरा धनिया डाल देंगे। ये झटपट से बनने वाली ये ये रेसिपी है।
इसे आप पूड़ी, पराठा, दाल चावल किसी के भी साथ आप सर्व कर सकते हैं। टिफ़िन की बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है। साथ में कभी आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आप इसको अपने साथ कैरी कर सकते हैं।
हल्का सा इसके ऊपर नींबू की गार्निशिंग कर दीजिए। बस ये देखिए, ये बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। लग रही है ना टेम्पटिंग, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope कि मेरी रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। ज़रूर लाइक एंड शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Till then good bye.